हलो फ्रेंट्स, आज के वीडियो में हम डायटिंग के बारे में बात करने वाले हैं आज कल के दिनों में लोगों का खानपान और लोगों के जीने के लाइफ स्टाइल इनके लिए डायटिंग क्या सही है या गलत है इस बारे में बात करने वाले हैं डाईटिंग कभी भी किसी एक्सपर्ड से पुछे बिना न करे यَवं भुकाई रहना डाईटिव नहीं होता इस बात का ध्यान रखे जब भी कोई वेक्टी डाइटिंग के बारे में सोचता है तो उसके डिमाग में सबसे पहला सवाल आता है क्या डाइटिंग सियद के लिए सही है या इसमें कोई हानी है क्या इसका कोई दूस प्रभाव हमारे सियद पर पड़ेगा या ये केवल कुछ समय तक एपेक्ट करेगा जैसे कई सवाल हमारे डिमाग में आते है बहुत से लोगों के मन में एह सवाल होता है क्या उसे डाइटिंग करना चाहिए क्या ये उसके लिए सही या गलत है इसके लिए एक ही उत्तर होता है ये निर्बर करता है आप पर आपकी सैजरिक रचना पर आपकी सियद पर आपके वजन पर कोई वजन कम करने के लिए डाइटिंग करता है तो कोई एक्जरसाइज करता है तो कुछ लोग दोनों ही करते है यह जरूरी है कि आपका वजन कम हो परन्तु इससे भी ज़्यादा जरूरी है कि आपका इससे वजन कम करते है जो लोग डाइटिंग करते हैं उनके लिए ये ध्यान रखना चाहिए कि कभी 70 केजी से कम या 100 केजी से ज़्यादा वजन नहीं होना चाहिए वैसे तो डाइटिंग के कहीं फायदे है परन्तु अगर डाइटिंग सही तरीके से नहीं की गई तो नुक्सान भी पहुचा सकती है डाइटिंग के एडवांटेज वजन कम होता है हेल्दी डाइट लेने से सरीर सोस्त रहता है पोलेश्ट्रॉल, ब्लड प्रेसर, कंट्रोल रहता है एक्जरसाइज करने से एक्टिव रहते है सेल्प कंट्रोल बढ़ता है और बोडी डिटॉक्सिफाइड होती है डाइटिंग के डिस एडवांटेज कमजोरी आती है कुछ मात्रा में बाल जटना, दाथ में परिस्यानी होती है तकान जल्दी होती है, चिटचिड़ापन होता है सरीर में पोसक तत्व की कमी होती है तो इस परकार आपने देखा कि डाइटिंग के लाब और नुकसन डाइटिंग डाइटे सीयन ये डाक्टर की सलाव पर सही धंग से की जाना चाहिए इसे सही तरिके से फ्रॉपर प्लैन के अनुसर किया जाता है तब ये अपना अच्छा असर दिखाती है आज कल की लड़की या दूसरों की देखा देके डाइटिंग करने के पीछे भागती है ऐसा नहीं करना चाहिए हर किसी का सर्जित डाइटिंग के लिए तयार नहीं रहता अगर आपको डाइटिंग से डिल्टेड हमारा वीडियो पसंद आया तो सच्छी कौम न्यूट्रिजन चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें फालो डाइट नियू हेल्दी लाइट थैंक्यू